दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मशीन में चलते चलते कभी-कभी क्या होता है कि अचानक से आवाज़ बढ़ जाती है। तो आवाज़ बढ़ने के बाद लोग परेशान हो जाते हैं कि कैसे करें, क्या करें। और आवाज़ बढ़ने का कारण बहुत ज़्यादा होता है, उसके बाद प्रॉब्लम भी उससे ज़्यादा आ सकता है अगर उस पर ध्यान ना दिया जाए तो। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की टॉपिक में हम बात करेंगे कि मशीन में आवाज़ क्यों बढ़ता है और आवाज़ को कैसे ठीक किया जाए, कहाँ कहाँ पे हमें ध्यान देना और किन किन चीज़ों की वजह से मशीन में आवाज़ बढ़ती है, क्योंकि ये सारी बेसिक चीज़ें होती है, ये सब जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए आपको इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है कि कैसे मेरा मशीन में आवाज़ बढ़ता है और कहाँ से हम उसको ठीक करेंगे। और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी मेरा मशीन जो चल रहा है इसमें तेरह इंच का थाली चल रहा है खजूर पत्ता डिज़ाइन में। इसमें मेरा प्रॉब्लम कुछ नहीं था, बढ़िया से मशीन चल रहा था, दिन भर मशीन चला मेरा, दिन भर मशीन चला। उसके बाद मेरा प्रॉब्लम लंच के बाद से क्या हुआ कि मशीन में एकाएक आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गया। आवाज़ बढ़ गया तो लड़के को समझ में नहीं आया, वो मशीन चलाता रहा चलाता रहा और वो आवाज़ बढ़ने की वजह से जब आवाज़ बढ़ता है तो मशीन झटका लेके चलता है, तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा था। शुक्र मनाइए कि हम टाइम पे फैक्ट्री पहुंच गए और हम उसको रोक दिए, मशीन को रोक के पहले उसको ठीक किए, क्योंकि यदि हमारा मशीन में आवाज़ आ रहा हो और मशीन झटका ले रहा हो तो उसमें बैरिंग को टूटने का ज़्यादा चांस होता है, क्योंकि बैरिंग का जो गोली होता है वो झड़ जाता है यदि मशीन में आवाज़ आ रहा हो और झटका लेकर मशीन चल रहा हो तो। तो इन सारी चीज़ों को जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ ये वीडियो आपके लिए कैसा रहा वो कमेंट ज़रूर करें। तो ये मशीन की पुल्ली है, इसमें दो जगह से मशीन का आवाज़ बढ़ने का चांस होता है, तो ये आप ध्यान रखिए कहाँ कहाँ से होता है। हम ध्यान से आपको दिखा रहे हैं, आप देखें और इन सारी जो भी चीज़ें हम आप लोगों को बताते हैं उसको आप लोग माइंड में रिकॉर्ड करें, मेमोरी में फिट करें कि कहाँ से क्या बताए हैं, जब भी जाकर आप मशीन चला पाओगे। ये आपको नट दिख रहा है, पुल्ली का है मेरा ये ये क्रैंक में बीस इंच का पुली लगा होता है ऊपर वाला। तो यदि आपका ये नट लूज हो गया हो चलते चलते, मशीन चलते चलते नट लूज हो जाता है, हालांकि ऐसे होता तो नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा हो भी जाता है। तो यदि वो नट लूज हो गया हो तो उसको आपको टाइट करना है। उसके बाद जो नीचे की पुल्ली आपको दिख रही है, ये तीन इंच की पुल्ली लगी होती है हम लोग में, बाकी में ढाई दो इंच का भी होता है। इसमें भी एक नट दिया होता है।
तो इसमें भी प्रॉब्लम आती है सेम। यदि आपका ये इसका भी नट लूज हो गया, ऊपर का नट टाइट रहेगा, ये वाला नट अगर टाइट है आपका तो ऊपर से आवाज़ नहीं आएगा। अगर नीचे का हो गया हो लूज तो उसमें भी ये प्रॉब्लम होगा, झटका देने वाला और आवाज़ बढ़ने वाला। और जैसे ही डाई बैठेगा और बैठ के उठेगा वैसे ही आपका आवाज़ आएगा। तो आपको नीचे का जो पुली है उसको भी फिट रखना है, बिल्कुल टाइट रखना है। यदि ये दोनों चीज़ आपका टाइट रहता है तो मशीन में कभी भी आवाज़ एक्स्ट्रा नहीं होगा। जो डाई पे डाई रखाता है, पटकाता है, उसका ही आवाज़ आएगा जो डाई पे डाई बैठता है। उसके अलावा अदर कोई आवाज़ मशीन में नहीं होता है। और जब भी मशीन में आवाज़ होता है तो सिर्फ और सिर्फ पुल्ली की वजह से ही होता है। तो आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान देना होता है कि हमें पुल्ली में आवाज़ कैसे आ रहा है और क्यों आ रहा है, उसको हम कैसे ठीक करें। नेक्स्ट वीडियो हम आपको देंगे कि मशीन का स्पीड कैसे बढ़ाएं और कब बढ़ाना चाहिए, तो इस पे भी हम वीडियो आपको बना के देने वाले हैं। तो ये जो आपका आवाज़ वाला प्रॉब्लम है, जो दो जगह से हमने आपको बता दिया, दोनों क्लियर हो गया है। उम्मीद है कि आपको समझ में भी आ गया होगा कि कैसे हमें मशीन को हैंडल करना और कैसे इसका आवाज़ को कंट्रोल करना है। तो ये वीडियो आप लोग को अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। क्योंकि मेरे चैनल पे सिर्फ आपको मशीन का बेसिक जानकारी का ही वीडियो मिलेगा। मेरे चैनल पे आपको मशीन बेचने का और मशीन बिकवाने का वीडियो नहीं होता है, सिर्फ मशीन चलाने का वीडियो होता है। तो इसलिए इस तरह का चैनल को आपको सब्सक्राइब करके रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कब किस पॉइंट का हमें ज़रूरत पड़ जाए, कब हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए, तो कॉल करोगे तो हम कॉल तो नहीं उठा पाएंगे कि आपको ये प्रॉब्लम है आप ठीक कर लो। हाँ, वीडियो हम दे दिए हैं, यदि आप चैनल सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आपको उस टाइम ये वीडियो बहुत काम आएगा कि कहाँ से क्या प्रॉब्लम होता है। अगर हो सके तो वीडियो को सेव करके रख लो और जितना हो सके आप इसको शेयर करें ताकि औरों का भी ये प्रॉब्लम दूर हो सके, क्योंकि इस प्रॉब्लम को बताने के लिए हमें कोई चार्ज नहीं दे रहे हैं और मेरा कोई बेनिफिट इसमें नहीं है। सिर्फ हम आप लोग की भलाई के लिए वीडियो बनाते हैं और आप लोग को इसे देख के आपका बहुत लोगों का काम भी सुधर जाता है। मेरे पास जो कमेंट्स आते हैं व्हाट्सएप पे, बहुत ज़्यादा लोगों का मेरी वजह से उनका काम चल रहा है और कुछ लोग माने या ना माने उनका भी काम चलता है, क्योंकि ये इसमें जितनी भी प्रॉब्लम है, बारीकियां हैं, सब किसी को नहीं पता, हर किसी को नहीं है। बहुत लोग मेरे वीडियो देख देख के अपना काम सुधारे हैं, मशीन सुधारे हैं। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और जब भी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।